हे एवरीवन, आज फिर से मैं आ गई हूँ आपके लिए बहुत ही मज़ेदार breakfast की रेसिपी लेकर। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो ये नाश्ता बनाने के लिए हमें चावलों की ज़रूरत है। तो लगभग दो कप चावल का इस्तेमाल करूँगी यहाँ पे। चावल को बहुत अच्छे से हम धो लेंगे लगभग तीन से चार बार। जितना भी सफ़ेद पाउडर वगैरह होता है ना, वो सारा निकल जाना चाहिए। उसके बाद इसमें हम साफ़ पानी डालेंगे और चावल को सोक करने के लिए रख देंगे। अगर आप सुबह के नाश्ते के लिए बना रहे हैं तो रात को सोक करके रख दीजिए चावल, या फिर अगर आप दोपहर के लिए या इवनिंग के लिए बना रहे हैं तो सुबह आप इसे भिगोने के लिए रख सकते हैं। अब उसका जो पानी है ना, उसे मैं फेंक दूंगी और भीगा हुआ चावल को डाल दूंगी ग्राइंडर के जार में। साथ ही मैं इसमें डाल दूंगी ग्रेट किया हुआ फ्रेश कोकोनट। अगर आपके पास फ्रेश कोकोनट नहीं है तो सूखा हुआ नारियल भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। अब मैं इसमें डालूंगी एक कप पानी और एकदम स्मूथ बैटर में हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। अगर आप दो फिंगर्स के बीच इसे टच करके देखेंगे ना तो एकदम स्मूथ होना चाहिए। दो कप चावल लिए हैं यहाँ पे, उसके हिसाब से यहाँ पे टोटल पाँच कप पानी जाएगा। एक कप पानी हम पहले ही डाल चुके हैं ग्राइंड करने के टाइम और बचा हुआ चार कप अभी डाल दिया है। नमक ऐड कर दीजिए स्वाद अनुसार। आपके घर में जो भी कप है वो यूज़ कीजिए, लेकिन पानी एक कप के हिसाब से टू एंड हाफ कप्स पानी यूज़ कीजिए तो आपका जो नाश्ता है ना बहुत ही बढ़िया बन के रेडी होगा। इस तरीके से फ्री फ्लोइंग बैटर होना चाहिए। जो नॉर्मल dosa का बैटर होता है ना वो थोड़ा थिक होता है, ये वाला एकदम पतला है। दूसरी तरफ मैंने तवा चढ़ा दिया है गैस के ऊपर, इसे गरम कर लेंगे हाई फ्लेम पर और थोड़ा सा ऑयल डाल के ग्रीस भी कर लेंगे। जो बैटर हमने बना के रेडी किया था ना, वो उसका जो चावल है ना वो नीचे जाके बैठ जाता है, इसलिए जब भी आप पैन में इस तरीके से डालें तो सबसे पहले अच्छे से चला लें बैटर को और फिर डालें पैन के ऊपर। इसे हमें रेगुलर dosa बैटर के जैसे घुमाना नहीं है, ये एकदम पतला dosa बन के रेडी होता है। बस जो बड़े-बड़े होल्स हैं ना उन्हें फिल कर दीजिए बैटर से। और जब पैन बहुत अच्छे से गर्म हो जाए ना तभी आपका बैटर डालिएगा। इसे ढककर मैंने मीडियम फ्लेम पर एक मिनट के लिए पका लिया है। बस यहाँ पे हमारा बहुत ही सॉफ्ट जालीदार neer dosa बनकर रेडी है। बिल्कुल इसी तरीके से हम बाकी के dosa को भी बना लेंगे। आप इसे चाहे तो नारियल की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर लहसुन की चटनी के साथ। मैं यहाँ पे नारियल और धनिया की चटनी के साथ इसे सर्व करूँगी। फिर चटनी बनाने का मूड नहीं है तो बस चाय में डुबो कर खा जाइए। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना भूलिएगा नहीं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक बाय।